गुद मॉर्णिंग बच्चो आज हम पहला पार्ट भारत के बच्चे पढ़ेंगे भारत के बच्चे हम सब भारत के बच्चे हैं बच्चो माता हम किसे किसे कहते हैं माता हम इस धटी मा को कहते हैं भारत को कहते हैं और मा जिसने हमको जनम दिया उसको कहते हैं उनको कहते हैं आज अब कविता शुरू करने जारे हम लोग भारत के बच्चे मैं एक-एक पंक्तियों को पढ़ूंगी और आप उसके बाद उन पंक्तियों को दोराएंगे जिससे आप सुद उच्चारण के साथ कविता पाच कर सकेंगे हम भारत के बच्चे हैं बस आगे बढ़ते जाएंगे आएं सो तुफान सामने रोकना हमको पाएंगे कवि इन पंक्तियों में ये कहना चाते हैं कि हम सभी भारत के बच्चे हैं और जीवन में आगे बढ़ते जाएंगे चाहें कितनी भी बाधाएं हम को रोकने के लिए आये, कितने भी तुफान आये, हम सब का सामना करते हुए जीवन में आगे बढ़ते जाएंगे. हमें न समझो नन्हे मुन्हे, हम साहस के पुतले हैं, दिल के हैं मजबूत बड़े हम, सनके लगते दुबले हैं. भले हम देखने में पतले दुबले हैं, नन्हे मुन्हे बच्चे हैं, पर हम साहस के पुतले हैं, हम बहुत साहसी हैं और दिल से बहुत ही मजबूत हैं, दिल क बहुत मजबूत हैं, बहुत मजबूत इरादे रखने वाले बचे हैं। जो हमसे टकर लेगा, हम उसको सबक सिखाएंगे, हमें न समझो, छोटे हम हैं, काम बड़े करने वाले। हम इस छोटे बच्चे मत समझो, हम बड़ी सी बड़ी काम को करने वाले बच्चे हैं और बड़ी सी बड़ी कामों को बहुत आसानी से कर लेते हैं। बड़ी बड़ी बाधाओं से भी तनिक नहें डरने वाले चट्टानों को तोड़ फोड कर राहे नहीं बनाएंगे। हम बड़ी सी बड़ी बाधाएं जो जीवन में आएंगी हमारे उससे हम तनिक भी घबड़ाएंगे नहीं डरेंगे नहीं और चट्टानों को तोड़ फोड़ कर रस्ता बना लेंगे जीवन में आगे बढ़ने का हमें न समझो यूही हम है भारत माता की आशा सब कुछ नियोचावर कर मा की पुर्ण करेंगे अभिलाशा हमको यूही मर समझ लेना हम को छोटी मोटी चीज़े नहीं है हम भारत माता की आशा हैं और अपना सरवत्तर भारत माता पर निचावर कर देंगे किस लिए निर्चावर करेंगे? मा के अभिलाशा को पूर्ण करने के लिए इस धर्ती माता के अभिलाशा को पूरा करने के लिए हम अपना सरवर्स्त्र निर्चावर करने को तैयार हैं गिरे आज हैं जो समाज में उपर उन्हें उठाएंगे हम भारत के बच्चे हैं, बस आगे बढ़ते जाएंगे समाज में जो गरीब और पिछवे वर के लोग हैं, हम उन्हें उपर उठाएंगे हम बच्चे हैं तो क्या हुआ? हम उनका भी सहारा बनेंगे और जीवन में आगे बढ़ते जाएंगे कवी का नाम है विश्वनात गुप्त, कवी विश्वनात गुप्त भारत के बच्चों की साहस ओध्रन संकल्प के बारे में इस कविता में कहते हैं कि हमारे देश भारत के बच्चे कितने साहसी ओध्रन संकल्प वाले हैं जो मुश्किल से मुश्किल रा को भी आसान बना लेतें अपने साहस और द्रण संकल्प के बल पर इस कविता का पार्ट करने के बाद बच्चे बच्चों आप इस कविता को अपनी कौपी में लिखेंगे और कॉपी में लिखने के बाद, सही उचान के साथ कॉपी में लिखना है, और कॉपी में लिखने के बाद शब्द अर्थ लिखेंगे, अभ्यास शुरू करने से पहले, अभ्यास शुरू जैसे हम करेंगे, तो सबसे पहले हम लिखेंगे शब्द अर्थ, सबसे पहला जिसका अर्थ है हिम्मत पिर है तन जिसका अर्थ है शरीर टक कर लेना मुकाबलाद करेगा। बाधाओं कठिनाईयों फिर है तनेक जिसका अर्ट है जरा और थोड़ा नियोचावर बलीदान पुन कार्थ है पूरी अभिलाशा कार्थ है इक्षा इन सभी शब्दों को अपने कॉपी में शब्दार्ट के साथ लिखना है उसके पास चुत लेख आता है ये कठिन शब्द है कविता में आय कठिन शब्द है कुछ इन शब्दों को अपने कॉपी में कम से कम पांच बार आप लिखे बोल बलकर सुध उच्चारण के साथ लिखे जिससे आपकी वर्तनी शुध हो जाएगी आप सही सही लिखना सीख पाएंगे जब भी लिखे तो उच्चारण के सा साथ लिखे सबसे पहला शब्द है तूफान, नन्ने मुन्ने, टककर, नियोचावर, पुर्ण और अभिलासा इसके बाद हम कविता के कविता में जो मौकी को लिखे तुप प्रश्मुत्र दियावा इन प्रश्मुत्र को नहीं करना है पिर कविता के इन पंक्तियों के अर हम भारत के बच्चे हैं इसका अर्थ क्या हुआ हम सब भारत के बच्चे हैं भारत के रहने वाले हैं इसलिए हम सब भारत के बच्चे हैं दूसरा है बस आगे बढ़ते जाएंगे जीवन पत में हम आगे बढ़ते जाएंगे चाहे कितनी भी बादाएं आये हम उनसे बढ़ते जाएंगे, रोकना हमको पाएंगे, ये बाधाएं जो हमारे जीवन में आएंगे, तुफान जो हमारे जीवन में आएंगे, इनसे हम तनिक भी घबडाएंगे नहीं, ये हमें नहीं रोक पाएंगे और हम आगे बढ़ते जाएंगे, दूसरा प्रश्म है कविता की पूरी करो, कवीता के पंक्तियां को दिया हुआ है, जिसके इन पंक्तियों को पूरी करना है, सबसे पहले हम, पेंसल से अपने बुक में ही लिख लेंगे, उसके बाद उसको कौपी में लिखेंगे, बड़ी-बड़ी बाधाओं से भी, तनित नहें डरने वाले, चट्टानो को तोड़ फोड़ कर राहे नहीं बनाएंगे फिर है खो हमें न समझो यूही हम है भारत माता की आशा सबकु नियोचावर कर मा के पुन करेंगे अभिलाशा फिर है सोच कर लिखो बच्चो इसे आपको स्वेम लिखना है और कम से कम पांच वाकी लिखना जिससे की आपकी ल लिख पाएंगे देश के जागरुप नागरिकों को किन नागरिकों में कौन-कौन से गुन होने चाहिए हमारे देश के जो नागरिक है जो जागरुप नागरिक है उनमें कौन-कौन से गुन होने चाहिए यह आपको लिखना है अभी सिर्फ मैं इसके बारे में आप से कि भविश्य के लिए कुछ अच्छा करें देश के रक्षा के लिए करें और बर्तमान स्विटी जो चल रही हमारे देश की उसके लिए योगदान करें और बच्चों आप इस इस स्विटी को देखते विए क्या योगदान कर सकते हैं घरों में रहकर आप एक जागरुक कुदान दे सकते हैं भारत देश के लिए आप लोग अपने घरों में रहें और मन लगा के पढ़ाई करें खुब खायें खेलें घर की अंदर ही पर और अब स्वस्त रहें इसी के साथ अब अगले क्लास में हम और इस पार्ट को आगे पढ़ेंगे